नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study with Samar में। आज की इस video में आपको बताने वाला हूं Indian Air Force में आई ग्रुप सी की वैकेंसी के ऑफिशियल सिलेबस के बारे में। तो जी हां दोस्तों, इस video में इस वैकेंसी के सिलेबस के बारे में आपको ए टू जेड पूरी जानकारी दूंगा स्टेप बाय स्टेप। तो फ्रेंड्स, किसी भी गवर्नमेंट जॉब की जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे सभी video के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और इस video को जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और प्लीज़ अगर video अच्छा लगे तो उसे एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पे देख पाएंगे Indian Air Force MTS syllabus 2021 IAF Group C exam pattern. तो दोस्तों, इसके बारे में आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी देने वाला हूं। उससे पहले यहाँ पे आप कुछ वैकेंसी की डिटेल्स है जो शॉर्ट में आप यहाँ पे देख पाएंगे, जो कि दोस्तों इसका आवेदन जल्द ही स्टार्ट हो चुका है और इसमें कुल दो, दो सौ इकतीस पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किया गया है। वहीं दोस्तों बात करें एप्लीकेशन फ़ीस की, तो इसमें किसी भी कैटेगरी के लिए कोई भी आवेदन शुल्क नहीं रखा गया, यानी कि जो इसमें आवेदन शुल्क है वो फ्री है, चाहे किसी भी कैटेगरी के अभ्यर्थी हो। और दोस्तों इस वैकेंसी के लिए आप पूरे भारत से आवेदन कर पाएंगे, चाहे आप किसी भी स्टेट के अभ्यर्थी हो, आप इसमें आवेदन कर पाएंगे और इसमें मेल और फीमेल दोनों ही आवेदन कर सकते हैं। वहीं दोस्तों अगर हम बात कर लें जिसकी वैकेंसी डिटेल्स की, तो इसमें देख पाएंगे 231 पोस्ट है और जो एज लिमिट होगी मिनिमम 18 मैक्सिमम 25 वर्ष निर्धारित की गई है। और साथ ही इसमें आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए उम्र सीमा में छूट भी दी गई है, जिसमें एस सी एस टी के लिए 5 साल, ओबीसी नॉन क्रीमिलेयर के लिए 3 वर्ष की उम्र सीमा में छूट दी गई है। यहाँ पे दोस्तों आप पोस्ट वाइज वैकेंसी डिटेल्स और इसकी जो क्वालिफिकेशन डिटेल्स होगी यहाँ पे आप चेक कर पाएंगे। और यदि आपने अभी तक इसके ऑफलाइन फॉर्म फिलअप की video और इसके क्वालिफिकेशन डिटेल्स की video नहीं देखी है तो उसका लिंक आपको आई बटन में या फिर video के लास्ट में एंड स्क्रीन में उसका लिंक मिल जाएगा, आप जाकर वहां से इस video को देख सकते हैं। तो यहां पे आप सभी पोस्ट की क्वालिफिकेशन डिटेल्स को चेक कर पाएंगे। यानी कि दोस्तों इसमें लगभग लगभग सभी पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन डिटेल्स है वो 10वीं क्लास पास रखी गई है। तो यहाँ पे डिटेल्स आप चेक कर पाएंगे। तो चलिए आपको बताता हूँ सिलेबस के बारे में पूरी जानकारी। और दोस्तों video पूरा देखने के बाद यदि आपको इस video से संबंधित कोई भी सुझाव हो या आपके कोई भी प्रश्न हो तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई जरूर दूंगा। साथ ही इसके आवेदन करने का लिंक और इसके Official Notification का लिंक भी आपको video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख पाएंगे ये इसका Official Notification है। इस नोटिफिकेशन का लिंक भी आपको video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर वहां से चाहे तो डिटेल्स को चेक कर पाएंगे। तो यहाँ पे आप सभी पोस्ट की वैकेंसी डिटेल्स, सैलरी और जो क्वालिफिकेशन डिटेल्स है वो चेक कर पाएंगे। और इस एप्लीकेशन फॉर्म को कहाँ पे भेजना है तो आप देख पाएंगे आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को कहाँ पे भेज सकते हैं। तो ये इसका पूरा ऑफिशियल एड्रेस यहाँ पे दिया गया है। तो यहाँ पे एक एक करके आप सभी डिटेल्स को चेक कर पाएंगे। तो दोस्तों चलिए अब बात कर लेते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन की, यानी कि इसमें जो चयन की प्रक्रिया रहने वाली है उसके बारे में। तो जैसा कि यहाँ पे देख पाएंगे all application are scrutinise In terms in age limit, qualification document and certificate. यानी कि दोस्तों आपने जो फॉर्म भरते समय अपनी क्वालिफिकेशन डिटेल्स, जो डॉक्यूमेंट्स लगाए हैं उसकी जांच की जाएगी और यदि आपके सभी डॉक्यूमेंट सही पाए जाते हैं तो आपको रिटन एग्जाम के लिए बुलाया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे देख पाएंगे, उसके बाद आपको रिटन टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। और रिटन टेस्ट जो होगा दोस्तों आप देख पाएंगे the written test will be based on minimum educational qualification, यानी कि जो रिटन टेस्ट का जो लेवल होगा वो दसवीं क्लास के आधार पर रहने वाला है। यानी कि दोस्तों जो सिलेबस होगा आपके दसवीं क्लास के आधार पे, दसवीं लेवल के आधार पे रहने वाला है। और इसमें जो आपके पेपर में जो सब्जेक्ट होंगे दोस्तों वो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग होगा, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड होगा, जनरल इंग्लिश होगा, जनरल अवेयरनेस होगा। तो ये आपके प्रश्न रहने वाले हैं। तो पेपर की बात कर लें तो पेपर आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में पूछा जाएगा। यानी कि दोस्तों आप जिस भाषा में चाहें आप उस भाषा में उत्तर दे सकते हैं। हिंदी या इंग्लिश किसी भी एक भाषा में आप इसके प्रश्नों का उत्तर दे सकते हैं। और दोस्तों यदि आप जब रिटन टेस्ट क्वालिफाई कर लेंगे तो उसके बाद यहाँ पे देख पाएंगे शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे आप स्किल टेस्ट, प्रैक्टिकल टेस्ट या फिर फिजिकल टेस्ट के बारे में। यानी कि दोस्तों रिटन टेस्ट क्वालिफाई होकर जब मेरिट बनाई जाएगी, मेरिट में क्वालिफाई करने के बाद आपको स्किल टेस्ट, प्रैक्टिकल टेस्ट और फिजिकल टेस्ट यानी कि जो पोस्ट के हिसाब से एप्लीकेबल होगा उसके लिए आपको बुलाया जाएगा और ये सभी जानकारी आपको बाई पोस्ट दी जाएगी। और दोस्तों मैं इसमें देख पाएंगे कि बाई पोस्ट यदि आपको कोई लेट होता है कागज़ पहुंचने में, जो आपका फॉर्म होगा उसकी जिम्मेदारी आयोग की नहीं होगी। वहीं दोस्तों जो लोग एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के लिए करने के बाद जो शॉर्ट लिस्ट होंगे उन्हें अपने यहाँ पे देख पाएंगे short listed candidate are bring to original certificate, यानी कि जब आप जाएंगे वहाँ पे फिजिकल टेस्ट देने या फिर प्रैक्टिकल या फिर स्किल टेस्ट होगा, वहाँ पे आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेकर जाने होंगे, वहाँ पे आपकी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट की जांच की जाएगी। तो इस तरह आप इसमें सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पे देख पाएंगे। तो चलिए अब आपको इसकी डिटेल्स में सिलेबस बता देता हूँ स्टेप बाय स्टेप। तो दोस्तों इसमें जो आपके चार सेक्शन रहने वाले हैं, जनरल अवेयरनेस के इसमें पच्चीस क्वेश्चन होंगे पच्चीस नंबर के लिए, वही न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड होगा पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर के लिए, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग होगा पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर के लिए और जनरल इंग्लिश होगा पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर के लिए। तो इसमें सौ क्वेश्चन होंगे सौ नंबर के लिए। आपको इसमें समय जो दिया जाएगा वो दो घंटे का इसमें आपको समय दिया जाएगा। तो ये आपके सिलेबस रहने वाले हैं। तो चलिए अब बात कर लेते हैं हम इसके Exam Pattern की। तो फ्रेंड्स इसमें बात कर ले हम जनरल अवेयरनेस सिलेबस के बारे में। तो इसमें बुक एंड अथर से संबंधित प्रश्न होंगे, स्पोर्ट्स एंड गेम होगा, जियोग्राफी से संबंधित प्रश्न होंगे, हिस्ट्री होगा, अवार्ड एंड ऑनर्स होगा, culture, economics science, general politics, current affairs, Indian constitution से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। वहीं बात कर लें हम जनरल इंग्लिश सिलेबस के बारे में। तो इंग्लिश में जो आपके सिलेबस होंगे वो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन होगा, spelling, spot the error, idioms and phrases, stuffing of sentence in passage, cloze passage, comprehension passage, improvement, Misspelled word, fill in the blanks यानी कि खाली स्थानों को इसमें भरना होगा, synonyms, homonyms, shuffling of sentence parts होगा और एंटोनिम्स से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। वहीं दोस्तों बात कर लें हम जनरल इंटेलिजेंस सिलेबस के बारे में, तो इसमें आपका सिमिलरिटी एंड डिफरेंस होगा, एनालिसिस होगा, स्पेस पे जो है रिलेशन होगा, decision making, problem solving, observation, judgement, physical classification, visual memory, number series, relationship concept, non verbal series, arithmetical computation और एनालिटिकल फंक्शन से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। और दोस्तों यदि आप इस एग्जाम की तैयारी के लिए बेस्ट बुक परचेज करना चाहते हैं तो आपको बेस्ट बुक का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर वहां से बुक को परचेज कर सकते हैं। वही दोस्तों अगर हम बात करें न्यूमेरिकल एबिलिटी के सिलेबस के बारे में, यानी कि जो इसका एग्जाम पैटर्न होगा इसमें नंबर सिस्टम होंगे, computation of whole numbers, time and work होगा, use of table and graphs होंगे, मेंसुरेशन होगा, रेशियो एंड टाइम होगा, डेसिमल्स एंड फ्रैक्शन से संबंधित प्रश्न होंगे, प्रॉफिट एंड लॉस होगा, discount, the relationship between number से संबंधित प्रश्न होंगे, वही फंडामेंटल अर्थमेटिकल ऑपरेशन होगा, परसेंटेज होगा, ratio and proportion, average, interest, time and distance से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। तो ये आपके दोस्तों तो दोस्तों यहाँ पे देख पाएंगे ये इसका Official Notification है और इसमें सभी पोस्ट किया गया जो क्वालिफिकेशन डिटेल्स है वो यहाँ पे आप देख पाएंगे। इसमें एक यहाँ पे दोस्तों देख पाएंगे, आपको जूम करके दिखाता हूँ मैं, आप यहाँ पे देख पाएंगे कि जो Fireman की पोस्ट है इसके लिए जो इसमें फिजिकल डिटेल्स निर्धारित की गई है वो यहाँ पे दोस्तों आप देख पाएंगे। इसमें हाइट देख सकते हैं बिना शूज़ के एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर की हाइट होनी चाहिए। वहीं दोस्तों शेड्यूल ट्राइब के लिए इसमें कम होगी। वहीं चेस्ट की बात कर लें तो चेस्ट इसमें इक्यासी पॉइंट फाइव सेंटीमीटर बिना फुलाए और फुलाने के बाद पचासी सेंटीमीटर होना चाहिए। वहीं वेट की बात कर लें तो वेट इसमें आपका दोस्तों मिनिमम पचास के जी से कम नहीं होना चाहिए, अन्यथा आप इसके लिए डिस्क्वालीफाई कर दिए जाएंगे। तो ये Fireman की जो फिजिकल डिटेल्स है वो रहने वाली है, अन्य पोस्ट की डिटेल्स जो होगी बाद में घोषित की जाएगी। तो यहाँ पे दोस्तों देख पाएंगे इसमें आपको carrying a man fireman lift, यानी कि दोस्तों Fireman के जो इसमें पोस्ट होगी जिस, जिसमें देख पाएंगे आपको एक सौ तिरासी मीटर लेकर जाना होगा, जो कि वजन होगा तिरसठ पॉइंट फाइव के जी, जिसमें आपको छियानवे सेकेंड का समय दिया जाएगा। यानी कि दोस्तों छियानवे सेकेंड में आपको एक सौ तिरासी मीटर दूरी तय करनी होगी और ये तिरसठ पॉइंट फाइव किलो वजन लेकर आपको इसमें चलना होगा। तो आप इसके बारे में डिटेल्स चेक कर पाएंगे। और दोस्तों यहाँ पे बोथ फुट लॉन्ग जंप यहाँ पे देख पाएंगे, ये जो लॉन्ग जंप होगी क्लाइंबिंग थ्री मीटर्स होगा। तो ये डिटेल्स रहने वाले हैं फिजिकल फिटनेस टेस्ट की Fireman में। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा। यदि अच्छा लगा हो तो उसे प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा ताकि हमारे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो इस video में अभी के लिए बस इतना ही, मिलेंगे फिर अगले video में एक नई वैकेंसी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।